नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस वीडियो में ये वीडियो हमारे किसान भाईयों के लिए खास बनाया गया है इसलिए ताकि हम उने बता सके कि हर एक स्टेज में उसके खेली में क्या क्या चीज़े कब पूप योगी होती है और अगर हम इन सारी चीजों जोगा सही समय पे तरीके से इस्तमाल करें तो आप कम से कम लागत में जादा से जादा मुनाफ़ा कमा सकते हैं और एक मुनाफ़े की खेती कर सकते हैं और इन सब के लिए हमने जो हमारे फिछले एक दशक का अभव है वो डालके अलेगरे प्रडुक्स लाए है हमारे किसान लाइयो के लिए यह सारे प्रडुक्स और्गानिक है मतलब की जैविक है जिनका कोई भी रसिड्यू नहीं है कोई भी साइड एफेक्ट नहीं है और फाइदे ही फाइदे है और ना के बहुत पेड़ बलकि मिट्टी पानी हवा किसी भी तरीके से यह प्रदूक्शन नहीं लाइते हैं और देखते हैं क्या का किते हैं जो एक पेड़ के लिए एक खेत के लिए बहुत जलूरी है जिसे उसका जीरी मतलब की उत्पादन बड़े उसकी आम्यमी बड़े तो शुछु करते हैं हम बात गर सबस confirms पेड़ के बहृत जलूरी है उसकी रून और वाइट र जो कि आपके मिट्टी में आपके पौधे को मजबूत बनाएगा उसकी ग्रोध बढाएगा इसके पाद दूसरी जो बहुत जरूरी होती है वह है जाइम या सीवीड बेस में कुछ सप्लेमिट होना जो नाकेवल एक स्टिमुलेटिंग का काम करेगा बलकि नूट्रिशन की ट्रवाइड करता है आपके पौधों को तीसरी जरूरी है जो है वेजिटेटिव ग्रोध मानिक जो पेड की रुद्धि होनी चाहिए उसकी शाखाओं की पौधों की पक्तों की और उन सब की क्वालिटी उसके लिए ह जरूरी होता है उसमें अच्छे फ्लारिंग जैं जिसके लिए फ्लार्ज आंड फूल आए जो पौधे में फूल आए वो फूल ज्यादा से जादा आए फूल न गिरे यह भी बहुत जरूरी है और उसके पाद जब फूल आगे अनाज में या फलो में तबदील हो तो उनक उनाका अप्तेक है, मिट्टी में से जो भी न्यूट्रिंस हैं आप जो खाट टालते हैं फटिलाजर डालते हैं वो पेडों के द्वारा जड़ों से प्धोट तक पहुशे, उसके लिए बहुत ही ज़नौरी है, manufacturingraft 266जिन, इसकेर की मिलदॏ 10 seminar चाफ़ जो कि मिट्टी में और यानिक कार्वन की मातरा को बढ़ाता है मिट्टी के जो स्ट्क्चर में जिससे उसके अंदर जो आपके न्यूट्रेंसे इसके फ्लो को इंपरू करता है इसके अलावा दो और चीज़े हम बहुत रेक्मेंट करते हैं हमारे सभी किसान भाईयो वो एक सरोवर शियत्तर जो की अलग तरीके का टॉनिक है और जो बहुत सारे न्यूट्रेंस भी प्रोवाइड करता है आपके पेड को बेसिकली मरीन बेस में जो जो न्यूट्रेंट आते हैं ये लिव नार्डरीट बेस में एक फॉम्लेटेंट ग्रोथ प्रमोटर है इसके बाद जो लास्टेंज में हम आते हैं जहां आपके आप से हमने सब बनाया है इसके साथ साथ पोटैश लिक्विड पोटैश हम सबको सब्सक्राइब करते हैं ताकि जो पत्ते हैं उनकी फिनिशिंग काफी अच्छी हो जो एंड प्रोड़क्ट है उनका कलर और फिनिशिंग अच्छा हो साइज बड़े ताकि जो फल बेज र इसका अगर साइज बड़ेगा वजन बड़ेगा तो आपको जो आप पूट है उसमें अच्छी खासी बरुद्री हो सकती है उसके लिए सब्सक्राइब को मदद करेगा अब ये तो सारे हरे एक स्टेज में क्या क्या चीज़े किस तरीके से समाल हो सकती है ये बताया गया ह ये भी जानना बहुत जरूरी है कि जब सब कुछ होता है तो तो अलग अलग चीजों का भी अटक होता है ये पेडों पे आपके पेड को बचाने के लिए एक रिपलेंट का काम करता है प्रड़क्ट जो की 100% और्गानिक प्रोडक्ट है सात में छोटे मोटे लार्वाज जो प्रेपलिंग के लिए काम करता है नीम करंस साथ में यह बहुत ही अच्छा anti-bacterial plus anti-viral liquid है नीम करंस बहुत सारे application में इस्तिमाल किया जाता है यह बाकी products के साथ भी दिया जा सकता है और यह इतने भी product हैं को आप बाकी products के साथ combination में इस्तिमाल कर सकते हैं सिर्फ अगर हम डॉक्टर सरोर की बात करें तो उसके ज़रा खास ध्यान देना पड़ता है जिसके लिए आप एक्सपर्ट से ओपिनिन ले सकते हैं यह सारी चीजे हम खिसानों के लिए लाएं हैं और बहुत ही वाजिब दाम में हम सीधा किसानों तर कोचाने की कोशिश करते हैं ताकि यह जो inputs है, इसकी cost कम से कम लगे, और जो किसानों के cost का या fertilizers की कीमितों का, जो growth promoters की कीमितों का load है, वो कम से कम लगे, और हमारे किसान भाईयों की growth हो, इसी objective से हम यह काम शुरू किये हैं, और यह सब आप एक साथ हम से ले सकते हैं, अलग-अलग individually भी ले सकते हैं, आपको कोई भी सवाल हो, आप हमें WhatsApp कर सकते हैं, या आप इवन इस वीडियो में कमेंट कर से हमसे पूछ सकते हैं, नमस्ता, जैहेंट